DEVOLUTION हिंदी में कहते हैं इसको न्यायगमन, न्याय गमन, न्याय द्वारा गमन, न्याय द्वारा प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होना, कानून द्वारा प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होना। ये होता क्या है, when a property is automatically transferred from one party to another by operation of law without any act of the owner. जब कोई प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाती है एक पार्टी से दूसरी पार्टी के पास बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ, कानून के द्वारा, without any act of the owner, जो उस प्रॉपर्टी का मालिक था उसके बिना किसी कार्य के किए ही। जैसे यदि कोई व्यक्ति की डेथ हो जाती है, मर जाता है, तो उसने कोई कार्य नहीं किया, बिना कार्य किए ही उसकी प्रॉपर्टी दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र हो जाएगी बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ, कानून के द्वारा, सक्सेशन एक्ट वगैरह विल के अकॉर्डिंग उसकी प्रॉपर्टी हो जाएगी। इसके अपोजिट है कि यदि कोई यह व्यक्ति जिंदा होता और यह अपनी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन करता, बैनामा करता, रजि-, रजिस्ट्री करता और दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र कर देता। रजिस्ट्री करने में वह कोई कार्य कर रहा है, एक्ट कर रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, उसकी डेथ हो गई है, यहाँ पे कोई कार्य नहीं कर रहा, कानून के द्वारा उसकी प्रॉपर्टी दूसरे व्यक्ति के पास ट्रांसफ़र हो गई है। यूपी रेवेन्यू कोड में जो DEVOLUTION के तरीके हैं वह है, एक है बिक्वीथ, विल के थ्रू, वसीयत के थ्रू, है ना, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र। दूसरा सक्सेशन, जब विल ना हो कोई तो उसके हायर्स को, उसके वारिसों को प्रॉपर्टी मिल जाएगी। उसके बाद है एस्चीट, ना तो जब कोई उसने विल बनाई हो ना ही उसके कोई वारिस हो तो स्टेट टेक ओवर कर लेता है, सरकार उस ज़मीन को ले लेगी। और एक और तरीका है सर्वाइवरशिप का। सबसे पहले बिक्वीथ देख लेते हैं, विल के थ्रू, वसीयत के थ्रू कैसे प्रॉपर्टी जाती है। वसीयत करने का अधिकार केवल भूमिधर विद ट्रांसफरेबल राइट्स, केवल भूमिधर विद ट्रांसफरेबल राइट्स, इसको ही यह अधिकार होता है विल करने का। भूमिधर विद नॉन ट्रांसफरेबल राइट्स और आसामी, इनको यह अधिकार नहीं होता कि वह अपनी राइट्स के लिए कोई विल बनाए, वसीयत बनाए। यह इफेक्ट, इफेक्ट में कब आती है? It takes effect after death, जब भूमिधर की मृत्यु हो जाती है उसके बाद इफेक्ट में आएगी। वह उसने वसीयत बना ली कि मेरी ये लैंड जो है ए व्यक्ति को दे दी जाए, तो जब भूमिधर की मृत्यु होगी उसके बाद ही वह लैंड उस एक व्यक्ति को दी जाएगी। रेस्ट्रिक्शंस क्या क्या हैं? एससी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले भूमिधर नॉन एससी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले भूमिधर के नाम पे वसीयत नहीं कर सकते। अगर करनी है तो उन्हें प्रायर परमिशन लेनी होगी, ठीक है। और एसटी जो हैं वह नॉन एसटी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले भूमिधर के नाम, व्यक्तियों के नाम वसीयत नहीं कर सकते। इसमें अगर परमिशन का भी कोई चक्कर नहीं है, परमिशन लेने की इसमें कोई कंडीशन ही नहीं है, यहाँ पे कर ही नहीं सकते, एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन है।
क्या क्या वो है रिक्वायरमेंट्स विल की, वसीयत की? विल एक तो रिटर्न होनी चाहिए, रजिस्टर्ड होनी चाहिए और दो विटनेस द्वारा अटेस्टेड होनी चाहिए। ये हो गया बिक्विथ। और थोड़ा इसे डिटेल में देखते हैं। Bequeath means the right to make a will in respect of one's interest in any property which is to take effect after the death of the person making it. Bequeath का मतलब है किसी भी प्रॉपर्टी में किसी का इंटरेस्ट है, उस इंटरेस्ट के लिए वसीयत बनाने का अधिकार। यह कब इफेक्ट में आती है? उस व्यक्ति की मृत्यु के बाद। यह अधिकार विल बनाने का, वसीयत बनाने का अधिकार केवल भूमिधर विद ट्रांसफरेबल राइट्स वाले को ही है, आसामी या फिर नॉन ट्रांसफरेबल राइट्स वाले को नहीं है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करने वाले पर्सन्स के ऊपर क्या क्या कंडीशंस हैं कि अगर शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करने वाले पर्सन अगर विल बनाना चाहता है उस तो उसे प्रायर परमिशन लेनी होगी कलेक्टर की। एस टी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले लोग नॉन एस टी से बिलोंग करने वाले लोगों के फेवर में विल नहीं बना सकते। प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स क्या बताई थी? रिटर्न होनी चाहिए, दो विटनेस द्वारा अटेस्टेड होनी चाहिए और रजिस्टर्ड होनी चाहिए। ये हो गया बिक्विथ, वसीयत, will. Succession next video में।